नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, जबलपुर आयुध निर्माण khamariya ने 500 किलोग्राम के बम को बनाकर तैयार कर दिया है और इस बम का नाम है जीपी, और जीपी यानी कि जनरल पर्पस बम। और यह बम इतना ज़्यादा खतरनाक है कि पाकिस्तान और चीन के बड़े से बड़े बंकरों और किसी भी बड़े से बड़े हिस्से को एक झटके में तबाह कर सकता है। और अभी फिलहाल एयरफोर्स की टीम को 48 बम सौंपे गए हैं। और इस जीपी बम के बारे में पूरी जानकारी देने से पहले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दरअसल दोस्तों, मध्य प्रदेश के जबलपुर स्थित आर्डिनेंस फैक्ट्री khamariya ने एक नई उपलब्धि हासिल की है और आर्डिनेंस फैक्ट्री khamariya ने दुश्मनों के छक्के छुड़ाने वाले 500 किलो के जीपी बम वायुसेना को हैंड ओवर किए हैं और इस बम के आने से वायुसेना की ताकत दोगुनी हो जाएगी। वहीं डीजीएक्यूए के कमांडिंग ऑफिसर और आयुध निर्माण के अधिकारियों की मौजूदगी में 500 किलो जीपी बम की पहली खेप रवाना कर दी गई है। और इस बेहद घातक जीपी बम में 21,000 स्टील बाल मौजूद हैं जो किसी भी दुश्मन के छक्के छुड़ाने में बेहद कारगर हैं। और इस बम की खासियत की बात करें तो इससे वायुसेना का फायर पावर बहुत ज्यादा बढ़ गया है। वहीं इस बम की लंबाई की बात करूं तो वो है 1.9 मीटर और वजन है 500 किलोग्राम। और इस बम को जगुआर और सुखोई 30 एम के आई से भी गिराया जा सकता है। और इस बम का निर्माण जबलपुर की आयुध निर्माण फैक्ट्री के एफ सिक्स सेक्शन में किया गया है। और 500 किलोग्राम के एयर ड्रॉप बम के माध्यम से दुश्मन के ब्रिज, बंकर, रनवे और ट्रैक जैसी बड़ी संरचना को आसानी से निशाना बनाया जा सकता है। और यह वायुसेना के लिए एडवांस बम है जो कई तरह की नई तकनीकों से लैस है। और हमला करने वाले स्थान पर 100 मीटर के दायरे में आने वाला कोई भी दुश्मन या हथियार इसके सामने नहीं टिक सकता। नई तकनीक से लैस है ये जीपी बम। और एक बम में 15 मिलीमीटर के 21,000 गोले स्टील के रहेंगे जो विस्फोट होने के बाद हर गोला 50 से 100 मीटर तक टारगेट करेगा और एक गोला 12 एम एम स्टील प्लेट को भेदने की क्षमता रखता है। वहीं आयुध निर्माण कंपनी के जनरल मैनेजर एस के सिन्हा ने बताया है कि 500 किलो जीपी बम का उत्पादन एक जबरदस्त और अहम प्रोजेक्ट है। इससे वायुसेना की ताकत और बढ़ेगी। बताया जाता है कि यह भारत का सबसे बड़ा बम है। अब आप लोगों का क्या कहना है इस जीपी बम के बारे में, कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।